सब्सक्राइब करें बालाची सलाइ सेंटर को और बैल आइकन दबाएं लेटेस्ट अपडेट के लिए नमस्पार बालाची सलाइ सेंटर में आज आपका स्वागत है आज मैं आपको बचे वे कपडो से साधा मैक्सी की कटिंग और स्लाइट दोनों सिखाऊंगी देखिए इसके लिए हमें नाप चाहिए किस नाप से हम तियार करेंगे सबसे पहले देखिए लंबाई है 46 चाती है 36 तीरा है 14 बाजी के लंबाई है साथ और गोलाई है 14 तो देखके इसके साथ से हमने कितना कैसे कपड़े लिये हैं मेरे पास यह जो नमबाइब पड़ेग इसमें कितना कप्ड़ा जोड़ना पड़ेगा ताकि हमें लमबाई मिल सकुआ षोर देखके लुदी जो इसकी जो लंबाई है वो है 40 इंच यह 1 मिटर का कपड़ा है 1-1 मिटर के ही 2 कपड़े हैं अब हमने क्या करना है इसके लंबाई बढने के लिए क्योंकि लंबाई हमारे पस मार्जन को षटाया के 46 है तो मार्जन भी हमने 2 इंच का लेना पड़ेगा इसलिए हमें उपर कितना कपड़ा लगाना है ताकि इसकी जो लंबाई है वो पूरी बन जाए और चोड़ाई हमें इस हिसाब से 15 इंच की चाहिए अधिकतर जो मैक्सी होती है उसमें 15 इंच की मैक्सी बहुत अच्छे से तयार हो जाती है चोड़ाई में तो देखें ये 16 इ इसके लंबाई है वो एक मिटर की है 40 इंच की इसके लिए तो हमने दो टुपड़े ले लिए हैं इसमें मैं घीरा तियार करोंगी आब इसके उपर मैं जो चोली बनाऊंगी उसके लिए मुझे कपड़े ची तो वह भी मैने दो ही लिए देखिए एक आगे के लिए और एक पीछे के लिए नितकर मैंने कितने हिसाइख से निकाले और कैसे निकाले देखिए इसकी जो लंबाई है वह मैंने मार्जन की साथ 8 इंच ले लिए है चोडाई जो मैंने इसकी जो लई है चोडाई मैंने लिए चाथी का लिए है फिर मिन लिए कि अब भी कपड़े का यյान सकते हैं मैंने कैसे इसके मूनेसमें दों में लिए 15 अब इसको पीछे लिए हैं अब हमें क्या करना है सबसे पहले हमने इसको इस तरीके से कि इस कपड़े के उपर गहरे के उपर हल्का सा आधे इंच पे इसको इसको आप रखने के बाद में हमने क्या करना है सबसे पहले हमने इसमें तीरा लिया तीरा चोधा था तो उसका आदा हमने इस तरीके से करना है यह सिल के मारजन मरा आदा इंच का इसके साथ सिल जाएगा तो यह साथ ही रजाएगा उसके बाद यह देखिए इसको हमने इस तरीके से यह हमारी बगल की लाइना है अब हमने क्या करना है इसकी जो गुलाई बनानी है हमने कहां से बनानी है हमने बनानी है इस कोने से दो इंच इस तरीके से दो इंच का हमने यह निशान देना है इसकोने से परसे दो इंच का इस तरीके से अब हमने क्या करना है इंच हो पॉरा लोहा है है यह जो है हमारी बगल की लाइन फैसने अब हमने Mozka की गुलाई करने हैं उसके बाद restoring क्या करना है यहां से हमने इस तरीके से जैसे हम गुलाई देते उस्याइस तरीके से इसकी गुलाई देनी है इस तरीके से उसके बाद हमने क्या करना है यहां से हमने वही गले का बोक्स देना है जितने भी इंच पर त्यार करना चाहें तो मैं जो आगे का गला है वह पांच इंच पर लंबाई पर और जो इसकी चोड़ाई है वह मैं तीन इंच लूगी मैंने यह बोक्स दे दिया इस तरीके से इसमें चाहो तो आप कोई भी गलाई तयार कर सकते हैं इसके बाद यह तो आगे का बोक्स हो गया पीछे का जो मैं दूंगी वह मैं तीन इंच फे दूंगी क्योंकि जो मैक्स ही होती है उसके जादा बड़े अच्छे नहीं लगते इसलिए छोटे गले ही ज्यादा अच्छे लगते हैं यहां से हमने आदेंच की कंदी डाउन करनी है देखे वही ड्रो है जिस तरीके से हम सूट ब्लाउस त्यार करते हैं उसी तरीके से हमने ये ड्रो करने है अब हमने क्या करना है यह जो बचावा कपड़ा है उसका सरफ हम चुनटे डालेंगे और कटिंग हमारी यही रहेगी जहां से कटिंग शुरू करनी है और इसकी दिया करना है इसके अंदर हमने थोड़ी से कटिंग करनी है उसके बाद है जो बहुतिंग होगी हमारी उपर जो साथिन्च का खपड़ा है उसके साथ ही कटिंग होगी सारी यह हमने पीछे का गला काड़ दिया अब पीछे का जो पाट है वह हम साइड कर देंगे और जो आगे का है उसमें हम पांच इंज की इस तरीके से गुलाई देंगे तोड़ा सा यहां से बगल भी हम इसी तरीके से हलकी हलकी इसी आकर में इसको गोल कर देंगे यह पीछे का हो गया हमारा और यह हमारा आगे का हो गया इस तरीके से हमने सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां पर कट मार देंगे या कोई भी निशान देंगे ताकि हमें पता रहे के मारा यह वीच का साइज अब हमने सबसे पहले आगे वाले पाट को उठाया अब यह देखिए आगे वाले पाट को हमने इस तरीके से उठाया और हमने क्या करना है यह उन्हें बीच का जो निशान लगाया था यह जो बीच का निशान है उसके उपर हमने इस बीच के निशान को इस तरीके से आएशे रहना है इस तरीके से चाहो तो एक ओल पल लगादे इसके अब हमने क्या करना है यह वाला किनारा इसके साथ किस तरीके से जोड़ेंगे यह देखेंगे लें हम इस तरीके से देखें यहें इस तरीके से प्लेटे डालते चलें ऐसे और ऐसे का पिबए यह बीच में हमारे प्लेटे आंगे और यह साईड उसमारी बिल्कुल एकवल बिल्कुल सब्सक्राइब इसमयरेन जैसे फिस सभू होっぱ हुए ऐसे ही साइड सेंडर जैसे आगर और सषिटल हैडी आपको ऩृभान करेंग इस तरिकेvoll की ऐ defekt प्लेट भूगए बीच भीच डलेगी इस साइड से नहीं बाप teर देगी और क्याओ कि आपने बगल में हाज़ेगी इस तरीके से में प्लेट डाल के पर फहले इस अगे टोली को सब्सक्राइब उसके बाद फिर आगी बताते हूं को इसे तरीके से हमें जो बैक साइड लिय सब्सक्ताना चाहे DRR यहां से अब लेखए 30 में कीशता यह पर आप凌टाकर प्लेट से हुआ अब लीएँ जबた सक्राइख टॉब आलने कि और में पर ब्रॉत कोला को नुट्ब भी है यह ततर बाकिने यहां से बुलाई की थी और वो इसके साथ में इसाथ इंच की घुलाई की थी और वो इसके साथ में इसल जी तो देखिए जो हमारी बगल की जो गुलाई होती यह इस तरीके से जैसे आईए कि इस तरीके से यह पорт्पनी हमारे निकल के अब आगे और पीछे की आभी यह तरीके से तियार कर दिया फिला है कि इस तरीके से में कंतियां जोडने उसके अगले पर पाइपिर लगाएंगे ये देखिंगे एक पड़े के पाइपन के लिए और कंद्या जोडने के बार में इस तरीके से इसका गलाद या करा भुञा कर अब बुसके बाद देखें है अधि मैं आपको शिलके दिखांगी वाजू की कटिंग इस तरीके से तरीके से घरखेंगे अब सब्सक्तर सब्सक्राइब तो देखिए इस तरीके से आपने ऐसे गोल-गोल करते हैं क्डी से लेके और यह बगल तक हमारी यह तरशी की गुलाई यह ड़सा है किस तरीके से करेंगे देखिए मैं बाजू की कटेंग भी आपको बता देते हूं फिर मैं आपको सिल्के दोनों चीज दिखा दूंगे सबसे बाले हमें इसकी लंबाई ची लंबाई मैं कहा दियू कि मुझे 7 इंच की तैयार ची तो देखिए मैंने 1.5 इंच मार्जन में डा चीज लंबाई मिल गई और यह चोड़ाई उसके बाद यहां से उपर से में यह साड़े तीन पे निशान लगाया और इस पोने को इस पोने से हमने मिलाया इस तरीके से तो देखिए हमारा बिलकुल 10 इंची आ रहा है इसमें जो फिटिंग होती है हमारी वो थोड़ी डीली होती है तो कि यह नाइक ट्रेस है तो इसमें हम फिटिंग जागा नहीं लेते होड़ी लोजी लेते हो ताकि हमें हाराम हो फिर्छwire इस के बाद लेंए हाल कि गद्टेक है कि अगे इस तरीके से कंदी जोड़ेंगे पहले कि आप अब इसमें हम सबसे पहले बाजू फिट करेंगे कि देखे बाजू के कुटिंग कहां कि पहले हमने किया कर ना है यह वाला जो निशान है है। हैं तित्सिति ञाइन है। यह वाला हमने इसको कि यह बाजू एऄ इस पर इस पे भी हमने निशान दिया और इस निशान को और इस निशान को हमने ओल पिन के साथ जोड़ दिया किए तो अब आमने आगे के साथ में अगे वली बाज़ु को इस तरीके से पकड़ नहीं, कोनी से कोना चिसको ना यह वाला गिरे का कोना और यह बाजु का कोना इस तरीके से और ऐसे ही इस तरीके से जोड़ेंगे यह देखिए कि यह देखिए बाजू में इस तरह किसे जोड़ दिया अभी बाजू जो है कि अधिक इस तरह किसे लगेगी बाजू जो है भाजू से निशां में जो नहीं । क्योंने हमें बाजुर लंबा है वह साथ इंच इशी तो 1.5 इंच का पहले में सबसे पहले देरी इंच का कपड़ा ही यह vivir fully in इस त्रीके से एप मार फोल्ट में Then दूपारा इस तरा के से फौल्ट रेला है को तहब यह के बाजु लगानेके बाद हमने आप फिटिंग करने हैं इसके बाजु में देखित दोनों लगा दी इस तरीके से अब हमने इसकी कैसे फिटिंग करनी है इस तरह किसे पहले बाजू से बाजू को पकड़ेंगे और जितनी हाथ की गुलाई होती है उस पे अमने इसका निशान लगाना है इसकी जो हाथ की गुलाई थी वो साथ इंच पर आये थी चोदा गुलाई थी उसका आदा साथ इस तरह के से उसके बाद हमने क्या करना है यहां से हमने यह जो गही रहे है इसको भी आगे और पीछे को इस तरह के से बराबर करना है और कि जो सलाई यह बाचवी तरफ इस तरफ ऐसे रखेंगे और निशान लगाएंगे हम कि यह देख लें आतो इसलो एक इंच का माट शेका है तो यह 1 इंच का ही इस तरीके निशान लगाना है ने फूरी मैक्सी पर देखे इस तरीके से निशान लगाएंगे और निशान के अपर पूरे यक्सी को सिलते वे नीचे तक जाएंगे देखे हम ने घेरे की मुडाई भी इस तरीके से कर दिये थोड़ी थोड़ी कर दिया हम नहीं नीचे से देखे भी सिलकर तेजार है देखे भी सिलकर तेजार है आप भी इसी तरीके से कोई लेस लगा सकते हैं चोली के उपर और ये गले के कि बैंदे लेगे घएवार्र तेखा उ partysis तरीके से कर देच। झाल झाल